Hi everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूं जो SVNIRTAR CET entrance exam 2024 के बारे में रहने वाला है। तो आप सभी को जैसे कि मैंने काफ़ी पहले एक अपडेट दिया था कि ऑल इंडिया लेवल पर जो BPT का एंट्रेंस एग्जाम होता है वो SVNIRTAR कंडक्ट करवाता है सीईटी के फॉर्म में, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट, ठीक है। तो उसका जिस जिस कैंडिडेट ने एग्जाम दिया था तो उसकी काउंसलिंग जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। काउंसलिंग का प्रोसेस कैसे करना है वो हम इस वीडियो में थोड़ा सा समझने वाले हैं, ठीक है। एंड उसके बाद अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो। एंड अगर कोई मेरी पर्सनल हेल्प लेना चाहता है काउंसलिंग के लिए, पर्सनलाइज काउंसलिंग लेना चाहता है तो वो मेरे को टेलीग्राम पर मैसेज कर सकता है और पेड मेंटरशिप बैच में एनरोल कर सकता है, ठीक है। तो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको SVNIRTAR की वेबसाइट पर जाना है, ठीक है। तो SVNIRTAR आप गूगल में सर्च करोगे, यहाँ पर फर्स्ट वाला जो लिंक मिलेगा उस पर आपको क्लिक करना है, svnirtar.nic.in, ठीक है। इस पर थोड़ा सा जूम इन करते हैं। तो मैं मोबाइल फोन से ही कर रहा हूँ, आप मोबाइल फोन से भी कर सकते हो, लैपटॉप से भी कर सकते हो, ठीक है। एंड इसके बाद यहाँ पर आप देखोगे जहां पर ये लिखा हुआ है common entrance test CET for admission into BPT, BPO and BOT, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखाई देगा और यहाँ पर ऊपर की तरफ लिखा होगा काउंसलिंग स्टूडेंट लॉगिन, ठीक है। लेकिन इससे पहले आपको एक बात ये समझनी है कि काउंसलिंग के लिए लॉगिन करने से पहले आपको काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन करना जरूरी है। अगर आप काउंसलिंग का स्टूडेंट लॉगिन पर सीधे जाके अपना roll number, date of birth डालोगे तो वो रोल नंबर आपको इनवैलिड शो करेगा, एरर आएगा, ठीक है। तो नीचे ही आपको यहाँ पर ये ग्रीन कलर के बैनर के ऊपर काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ नीचे आप देख सकते हो लिखा हुआ है एप्लीकेंट काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन। इसमें कुछ नहीं करना, बस अपना रोल नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और ये कैप्चा कोड डालना है और सबमिट कर देना है। जैसे ही सबमिट करोगे लिखकर आ जाएगा congratulations you have successfully registered for counselling, बस इस तरीके से लिखकर आ जाएगा। ये लिखने के लिखकर आने के बाद जो है आपके पास लॉगिन का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो लॉगिन आप वहां से डायरेक्टली भी कर सकते हो, अदरवाइज ये काउंसलिंग स्टूडेंट लॉगिन का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हो। तो ये आपका यहाँ पर ये लॉगिन का इंटरफेस आ गया, ठीक है। तो एप्लीकेंट काउंसलिंग लॉगिन यहाँ पर लिखा है, तो यहाँ पहले ही लिखा हुआ है कि registration is compulsory for all candidate. तो अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं करोगे तो आप लॉगिन करोगे तो एरर शो करेगा, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन में कुछ नहीं करना, मैंने बता दिया, अपना date of birth, roll number डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और कैप्चा कोड और सबमिट करना है, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको लॉगिन करना है, तो लॉगिन में आप जो है रोल नंबर यहाँ पर डाल दोगे, ठीक है। तो रोल नंबर डालने के बाद फिर आप डेट ऑफ बर्थ एंटर कर दोगे और एक कैप्चा कोड एंटर कर दोगे। तो मैं इसको एंटर कर लेता हूँ और उसके बाद हम लोग लॉगिन करते हैं। तो यहाँ पर जो है मैंने रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ को एंटर कर लिया और कैप्चा कोड को मैं लॉगिन करता हूँ, ठीक है। तो लॉगिन करने के बाद आपके पास जो है आप यहाँ पर अपने होम पेज पर पहुंच जाओगे, डैशबोर्ड पर पहुंच जाओगे। एंड इसके बाद आपके पास काफी सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे।
पीजीटी काउंसलिंग, इसको स्किप करना है। और प्रिंट रैंक कार्ड, तो रैंक कार्ड तो आपने देख ही लिया होगा कि आपकी रैंक कितनी आई है, और व्यू प्रोफाइल, और उसके बाद नीचे आ रहा होगा चॉइस फिलिंग एंड लॉकिंग, ठीक है। तो मैं सभी कैंडिडेट से यहाँ पर रिक्वेस्ट करूंगा कि वो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट जरूर करें। अगर उनकी रैंक जो भी है कि 400 रैंक है, 500 रैंक है, 1000 रैंक है, वो बिल्कुल भी इस बारे में ना सोचे कि हमें तो मिलेगा ही नहीं, ठीक है। क्योंकि ये आपकी सबसे बड़ी गलती होती है कि आप पार्टिसिपेट नहीं करते हो, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि आपकी रैंक ऊपर हो लेकिन क्या पता आपसे जो नीचे रैंक पर है या मतलब आपसे जो अच्छी रैंक पर है, क्या पता उनमें से बहुत सारे कैंडिडेट्स काउंसलिंग में पार्टिसिपेट ही ना करें, या काउंसलिंग में अगर पार्टिसिपेट कर भी रहे तो हो सकता है वो एडमिशन ना लें, ठीक है। तो ये गलती आप बिल्कुल भी ना करें। अगर किसी के पास कोई बैकअप ऑप्शन नहीं है, बैकअप प्लान नहीं है, तो वो BPT कर सकता है। BPT का काफी अच्छा स्कोप है आगे, ठीक है। और अगर आपको सपोज BPT नहीं मिल पा रहा तो आप BPO कोर्स भी एक ऑप्शन रख सकते हो। BPO भी एक काफी सही कोर्स है, ठीक है। तो BPO आपका प्रोस्थेटिक्स एंड ऑर्थोटिक्स के, के लिए कोर्स होता है। अगर आपको इसके बारे में ज्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप गूगल वगैरह पे इसको सर्च कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये ऑप्शंस आपको देख रहे हैं। अब लास्ट में आपको रेड कलर में दिख रहा होगा चॉइस फिलिंग एंड लॉकिंग, ठीक है। इस पर आप, आपको क्लिक करना है और इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो इस तरीके के ऑप्शंस आ जाएंगे, ठीक है। तो इसको आपने क्या करना है, अगर आप गूगल क्रोम यूज कर रहे हो तो ऊपर थ्री डॉट्स पर क्लिक करके इसको डेस्कटॉप साइट में एनेबल कर लेना है। तो डेस्कटॉप साइट में जब आप एनेबल कर लोगे तो पूरा पेज इस तरीके से ओपन हो जाएगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी सारी चॉइसेस को देखने में। अब यहाँ पर इन्होंने एक चीज ये बोली है कि भाई आपको चॉइसेस जो है वो सारी सिलेक्ट करनी होंगी, यानी कि ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ दो चॉइसेस फिल कर दो और उसके बाद आपका सबमिट हो जाएगा, ठीक है। तो ये मैंडेटरी है कि आपको अपनी सारी चॉइसेस फिल करनी पड़ेंगी। अब यहां पर आप देख सकते हो ये लिस्ट ऑफ अवेलेबल चॉइसेस आपको लेफ्ट वाले बॉक्स में दिख रही है और राइट वाली राइट वाले बॉक्स में आपको प्रेफरेंस वाइज फिल्ड चॉइसेस दिख रही है, ठीक है। तो आप सबसे अच्छा काम ये कर लो, मतलब आपको जो पहले नंबर पे रखना है, ठीक है। जैसे मेरे को यहाँ पर जो है दिल्ली वाला इंस्टीट्यूट रखना है, ठीक है। तो दिल्ली वाला जो है वो Pandit Deendayal Upadhyaya National Institute for Person with Physical Disabilities है। तो इसका BPT कोर्स मेरे को फर्स्ट नंबर पे रखा है, मैंने लेफ्ट साइड से सिलेक्ट करा और ये जो ग्रीन वाला एरो दिख रहा है राइट साइड, इसको मूव करने के लिए मैंने इस पर क्लिक कर दिया। तो अब आप देख सकते हो ये राइट साइड में आ गया, ठीक है। अब मान लो इसके बाद जो है मेरे को आ, कोलकाता वाला इंस्टीट्यूट रखना है, ठीक है। तो कोलकाता वाला जो है वो मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ, NILD जो है, ठीक है, National Institute of Locomotor Disabilities, इसका जो BPT है उसको मेरे को रखना है, ठीक है। तो ये मैंने राइट वाले एरो पर क्लिक करा और इस तरीके आप से आप देख सकते हो सेकंड नंबर पे आ चुका है, ठीक है। अब इसके बाद मान लो यहाँ पर मेरे को थर्ड नंबर पे जो है वो रखना है Cuttack वाला, ठीक है, जो कि आपका svnirtar उड़ीसा, मतलब Cuttack उड़ीसा वाला है, ठीक है। तो svnirtar वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ, Swami Vivekanand National Institute of Rehabilitation Training and Research, ठीक है। तो ये आपने इस पर क्लिक कर दिया और क्लिक करने के बाद राइट वाले एरो पर फिर से आप क्लिक कर दोगे ग्रीन वाले एरो पर, मतलब, ठीक है। तो ये लिख कर आ गया, ठीक है। अब ये नंबर में थोड़ा बहुत पता नहीं क्यों ऊपर नीचे हो रहा है, जैसे वन थ्री फोर लिख कर आ रहा है, तो कुछ टेक्निकल ग्लिच हो सकता है ये, ठीक है, उसको आप इग्नोर करना।
ओके, अब इसके बाद लास्ट में जो है मैं यहाँ पर जो Chennai वाला इंस्टीट्यूट है, ठीक है, तो Chennai वाला जो इंस्टीट्यूट है वो मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये निपमेट करके जो है national institute of empowerment of person with multiple disabilities, ठीक है, तो इसका जो BPO कोर्स है, सॉरी BPO नहीं BPT कोर्स है, वो मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये मैंने सेलेक्ट कर लिया यहाँ पे और राइट हैंड साइड में इसको डाल दिया, ठीक है। तो अभी भी आप देख सकते हो यहाँ पर थोड़ा सा कुछ ना कुछ इशू आ सकता है, ठीक है। अब जैसे मान लो मैं यहाँ पर ये देख रहे हो कि आ, मतलब दो चॉइसेस आपको दिख रही हैं, बाकी की दो चॉइसेस गायब हो गई हैं। तो अगर आपको भी ऐसा कुछ इशू आ रहा है तो आप थोड़ा सा वेट कर सकते हो, ठीक है। ये इशू जो है कुछ कुछ केसेस में दिख सकता है, <clears throat> ठीक है, तो उसके लिए आप अगेन ट्राई कर सकते हो और ये हो जाएगा। अदरवाइज एक और तरीका भी है कि आप जैसे यहाँ पर लेफ्ट साइड से सारे इंस्टीट्यूट्स को सिलेक्ट कर लो, ऊपर वाले बॉक्स पर क्लिक करके, एंड इसको राइट साइड में मूव करवा दो, ठीक है। एंड राइट साइड में मूव करवाने के बाद जो है, अब ये दोनों रह गए हैं तो इनको भी मैं राइट साइड में मूव करवा देता हूँ, तो ये यहाँ पर आ गए। और इसके बाद यहाँ पर आप इनको ऊपर नीचे जो भी आपको अरेंज करना है, जैसे मान लो कि मेरे को ये फर्स्ट वाला जो है वो नीचे लेकर आना है, तो फर्स्ट वाला मैंने सेलेक्ट करा और यहाँ पर आपको दो एरोज दिख रहे होंगे, एक ऊपर वाला एरो एक नीचे वाला। तो नीचे वाले एरो पर मैं क्लिक करूंगा तो वो सेकंड नंबर पर स्क्रॉल हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हो, सारी चॉइसेस एक बार में सेलेक्ट कर लो और इनको फिर अपने आ, मतलब अपने प्रेफरेंसेस के अकॉर्डिंग अरेंज कर लो, ठीक है। तो मेरे हिसाब से तो सबसे पहले आपको BPT कोर्स के ही सेलेक्ट करने चाहिए, उसके बाद आपको BPO कोर्स के लिए करना चाहिए, ठीक है, और फिर आपको BOT कोर्स के लिए करना चाहिए और उसके बाद लास्ट में BASLP के लिए करना चाहिए, ठीक है। अब उसके बाद यह है कि अगर आप BPT या BPT ही करना चाहते हो तो BPT का कॉलेज मिलेगा तो अच्छी बात है, नहीं मिलेगा तो फिर एडमिशन नहीं लोगे, बस बात यह है, क्योंकि सारी चॉइसेस फिल करना जरूरी है, ठीक है। अब ये फिल कर दिए, अब फिल करने के बाद नीचे यहाँ पर आपको सेव का ऑप्शन दिख जाएगा, तो सेव आप इस तरीके से कर सकते हो। तो सेव जब आपकी चॉइसेस हो जाएंगी उसके बाद आप देखोगे जैसे ही आप एक बार सेव पर क्लिक करोगे यहां पर लॉक का ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो देखो लॉक करने मतलब लॉक करना सभी के लिए जरूरी है, अगर आप लॉक नहीं करोगे तो आपकी चॉइसेस सबमिट नहीं होंगे। लेकिन मैं आपको ये चीज बोलूंगा कि लॉक आप तभी करना जब आप चॉइसेस को सही से कर लो, सही से अरेंज कर लो, सही से सेट कर लो, उसके बाद ही लॉक करना, क्योंकि एक बार आपने चॉइसेस लॉक कर दी तो वो दोबारा एडिट नहीं होंगी, ठीक है। तो इसलिए लॉक करते टाइम आपको इस बात का बहुत अच्छे से ध्यान रखना होगा। <clears throat> तो बस ये चीज आप अच्छे से कर लेना और बाकी कोई इतना इशू आएगा नहीं। तो Choice Filling में बस आपको इतना ही करना है। तो ये जो काम आपको करना है टेन तक करना है, मतलब ये जो है दस जुलाई यानी कि कल तक कर सकते हो आप, ठीक है। तो Choice Filling सिर्फ कल तक के लिए ओपन है, तो टाइम से इसको कर लो। और जिसको भी मेरी पर्सनलाइज हेल्प चाहिए वो मेरे को टेलीग्राम पर मैसेज कर सकता है। टेलीग्राम आईडी मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखा दी थी स्क्रीन पर, ठीक है, तो उस पर आप मेरे को मैसेज कर सकते हो। तो अभी इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे और बाकी आ, कुछ भी नहीं समझ आएगा तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि जब इसका रिजल्ट आएगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। Okay, so thank you and have a nice day.